Hello students, welcome to ATP. कैसे हैं आप लोग? बच्चों, एनिमल डाइवर्सिटी में अब तक हमने बात की है कॉर्डेटा, नॉन कॉर्डेटा की, और नॉन कॉर्डेटा में हमने अब तक बहुत सारे पॉइंट्स की बात की है, जिसमें हमने बात की सुपर क्लास पाइसेस की और उसके बाद हमने बात की सुपर क्लास टेट्रापोडा की। सुपर क्लास टेट्रापोडा में हमने पहली क्लास की बात की जिसका नाम था एम्फीबिया, फिर हमने बात की रेप्टिलिया, फिर हमने बात की एव्स, और आज हम इस एनिमल डाइवर्सिटी चैप्टर के लास्ट पोर्शन पर आ चुके हैं जिसमें हम बात करने वाले हैं क्लास मैमेलिया की। और क्लास मैमेलिया की बात हम यहाँ से शुरू करते हैं कि what is the mean of Mammalia. Mammalia word का मतलब बहुत सिंपल है बच्चों, ऐसे एनिमल्स जिनके पास होती है mammary gland. Mammary gland bearing animals are called mammals. और मैमरी ग्लैंड्स रखने वाले ऑर्गेनिज्म जिनके पास मैमरी ग्लैंड है, जिनके पास मिल्क सिक्रेटिंग ग्लैंड प्रेजेंट है, जिनको हम क्लास मैमेलिया में इंक्लूड करते हैं। क्लास मैमेलिया के मेंबर्स सबसे ज़्यादा डेवलप मेंबर्स माने जाते हैं। कॉर्डेटा, नॉन कॉर्डेटा की हमने बात की जिसमें हमने phylum Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata and Chordata की बात की। और कॉर्डेटा में हमने सुपर क्लास पाइसेस, कुछ sub phylum Urochordata, Cephalochordata, class Cyclostomata, फिर हमने super class Pisces, then super class Tetrapoda में क्लास एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एव्स की बात की। और अब हम बात करते हैं फाइनली क्लास मैमेलिया की। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्लास मैमेलिया के कुछ जनरल कैरेक्टर्स से। सबसे पहले तो अगर मैमेलिया के बारे में बोला जाए कि ये यूनिवर्सल एंड कॉस्मोपॉलिटन है तो ये बात बिल्कुल सही होगी, क्योंकि मैमेलिया के मेंबर्स आपको हर जगह मिलेंगे। जैसे आपको एक मैमेलिया का मेंबर दिख रहा है यहाँ पर जिसको बोला जाता है टेरोपस, और टेरोपस होती है फ्लाइंग फॉक्स। फ्लाइंग फॉक्स कोई उड़ने वाली लोमड़ी नहीं है बच्चों, फ्लाइंग फॉक्स एक्चुअली होती है बैट, एक चमगादड़ है, और बैट जो होती है वो बिलोंग करती है किसको? क्लास मैमेलिया को। उड़ने वाले एनिमल्स क्लास एव्स को बिलोंग करते हैं, लेकिन टेरोपस फ्लाइंग फॉक्स जो बैट है वो एक मैमल है, क्योंकि इनके पास होती है मैमरी ग्लैंड और अदर कैरेक्टर जो मैमल्स के हैं वो भी इनमें प्रेजेंट होते हैं। तो चलिए बात करते हैं कि ये यूनिवर्सल एंड कॉस्मोपॉलिटन है तो इनका हैबिटेट क्या होगा। यूनिवर्सल एंड कॉस्मोपॉलिटन वर्ड बोला गया है तो इसका मतलब ये हर तरह के हैबिटेट में मिलते हैं। Most of the mammals are terrestrial, ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन क्या कोई मैमल एक्वेटिक भी है? क्या कोई मैमल फ्रेश वाटर में मिलता है? क्या कोई मैमल मरीन वाटर में मिलता है? और क्या कोई मैमल फ्लाइंग भी है? तो सिंपल सी बात है बच्चों, डॉल्फिन जो आपने सुनी है, डॉल्फिन एक फिश नहीं है, डॉल्फिन एक मैमल है। और अगर हम वेल की बात करें, सील की बात करें, सी काउ की बात करें, ये भी क्या है, मैमल्स हैं। और फ्लाइंग फॉक्स जिसको हम बैट बोलते हैं वो भी एक मैमल है। तो इसका मतलब हर तरह के हैबिटेट में मिलते हैं, पोल्स पर मिलता है पोलर बेयर, ठीक है। तो इस तरह से हम बोले हर तरह के हैबिटेट में मिलते हैं, इसलिए ये है यूनिवर्सल एंड कॉस्मोपॉलिटन। तो चलिए यूनिवर्सल एंड कॉस्मोपॉलिटन क्लास जिसको हम बोलते हैं मैमेलिया, जिनके मेंबर्स में होती है मैमरी ग्लैंड, उनकी बात करते हैं। They are terrestrial, warm blooded. Warm blooded को एक बार फिर से समझते हैं बच्चों।
मैंने इससे पहले आपको बताया कि फिशेस, एम्फीबिया और रेप्टिलिया के मेंबर्स कोल्ड ब्लडेड होते हैं। कोल्ड ब्लडेड को हम पॉइक्लोथर्मल और एक्टोथर्मल भी कहते हैं। और कोल्ड ब्लडेड या एक्टोथर्मल या पॉइक्लोथर्मल वो हैं जो इन्वायरमेंट में चेंज के अकॉर्डिंग अपने बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट नहीं कर पाते। और जो एनिमल्स अपने बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट नहीं कर पाते वो ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ने पर और टेम्परेचर नॉर्मल से बहुत ज़्यादा कम हो जाने पर दोनों ही कंडीशन में समर स्लिप और विंटर स्लिप जैसी कंडीशन शो करते हैं। लेकिन Aves and mammals, Aves and mammals are warm blooded. अच्छे से याद रखें, birds and mammals are warm blooded. मैं पहले भी आपको ये बात बता चुका हूँ, बी एम डब्ल्यू का मतलब होगा birds and mammals are warm blooded. आप केवल इतना याद रखें, बर्ड्स और मैमल्स वार्म ब्लडेड होते हैं। इसके अलावा आपसे कुछ भी पूछा जाए बोलेंगे क्या, कोल्ड ब्लडेड। और वार्म ब्लडेड वो है जो अपने बॉडी टेम्परेचर के, अपने बॉडी टेम्परेचर को इन्वायरमेंट में चेंज के अकॉर्डिंग रेगुलेट कर पाते हैं। तो animals which able to maintain their body temperature according to change in environment is called warm blooded और एंडोथर्मल और होम्योथर्मल। तो चलिए बात करते हैं, they are terrestrial, they are warm blooded, endothermal, homeothermal animal, so that their body temperature remain constant in spite of the change in the temperature of the environment. लेकिन एक लिमिट है बच्चों, ऐसा नहीं हो सकता कि किसी भी लिमिट में चले जाएं, किस कितना भी टेम्परेचर बढ़ा दें, कितना भी टेम्परेचर कम कर दें तो भी हम वार्म ब्लडेड रहेंगे। नहीं बच्चों, एक इन्वायरमेंट में नॉर्मल फ्लक्चुएशन होता है तो हमारे बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट कर पाते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं कि पोल्स पर पोलर बेयर रहता है, वो तो एक मैमल है, और पोलर बेयर जो एक मैमल है वो भी हाइबरनेशन शो करता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा सर्दी होने पर वो वार्म ब्लड है, लेकिन फिर भी वो अपना बॉडी टेम्परेचर मेंटेन नहीं रख पाता। इसलिए एक नॉर्मल लिमिट तक जो अपना बॉडी टेम्परेचर मेंटेन रख पाए वो होते हैं वार्म ब्लडेड और होम्योथर्मल और एंडोथर्मल। बात करते हैं मैमल्स के कुछ जनरल कैरेक्टर्स की। बिल्कुल जो हमने पहली क्लास में बात की थी बिल्कुल वैसी ही बात करते हैं। सबसे पहले मैमल्स के सभी मेंबर्स हैं यूसिलोमेट, सभी के पास ट्रू सिलोम है। सभी मेंबर्स जो हैं उनके पास कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल है। कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल का मतलब होता है कि tube within a tube body plan होगा, माउथ भी होगा, एनस भी होगी और कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल है। और आपको मैमल में आने के बाद तो ये सारी चीज़ें बहुत ईजी लग रही होंगी, क्योंकि आप सभी को पता है कि हम मैमल्स हैं, इसलिए हम जितनी भी बातें हो रही है वो हमारी हो रही हैं, ठीक है। और बात करते हैं डिप्लोब्लास्टिक होंगे या ट्रिप्लोब्लास्टिक। नो डाउट हम सभी ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं, हमारे पास एक्टोडर्म भी है, एंडोडर्म भी है और एक्टोडर्म एंडोडर्म के बीच में मीजोडर्म भी है, ठीक है। इसके अलावा हम हैं इंटरनली सेगमेंटेड। सभी CHORDATA के मेंबर्स इंटरनली सेगमेंटेड होते हैं, कुछ इंटरनल सेगमेंट्स होते हैं ऑर्गन्स में, तो इंटरनली सेगमेंटेड हैं, इंटरनली सेगमेंटेड होंगे। इसके अलावा अगर हम और भी कुछ कैरेक्टर्स की बात करें, अगर हम बात करें कि मैमेलिया के कैरेक्टर, जो हम जनरल कैरेक्टर्स की बात करें, स्पेशल कैरेक्टर में तो मैं अभी आता हूँ, ठीक है, लेकिन हम बिल्कुल जनरल कैरेक्टर्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। एक मैंने अभी आपको बताया था, ये है यूनिवर्सल एंड कॉस्मोपॉलिटन, हर तरह के हैबिटेट में मिलेंगे।
ये यूनिवर्सल एंड कॉस्मोपॉलिटन है, ठीक है। इसके अलावा हम और भी बहुत से बात कर सकते हैं। आप सभी को पता है हम सभी के अंदर मिलता है ऑर्गन सिस्टम लेवल। कौन सा लेवल मिलेगा? ऑर्गन सिस्टम लेवल, ठीक है। और अगर हम बात करें कि सभी मैमल्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर जो है वो है प्रेजेंस ऑफ, मैंने पहले भी लिखा है बच्चों, प्रेजेंस ऑफ मैमरी ग्लैंड। सभी मैमल्स के अंदर मैमरी ग्लैंड या ब्रेस्ट प्रेजेंट होंगे, हाँ, लेकिन याद रखें कि मैमरी ग्लैंड पर निपल्स प्रेजेंट होते हैं, टीट्स प्रेजेंट होते हैं, लेकिन निपल्स प्रोटोथीरिया के मेंबर्स में एब्सेंट होते हैं। हम प्रोटोथीरिया के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन अभी आप याद रखें कि presence of mammary gland is a characteristic feature of Mammalia and nipples present upon mammary gland, but in prototherians nipples absent upon mammary gland. ये आगे ही बात करते हैं हम। मैंने अभी आपको बताया कि क्लास मेमेलिया की हम बात करने वाले हैं। क्लास मेमेलिया के मेंबर हैं वार्म ब्लडेड और उनके कुछ जनरल कैरेक्टर्स के बारे में आपको बताया गया जो हम पहले भी पढ़ चुके हैं, ठीक है। और एक डायग्राम आपको सामने दिख रहा है जो है हमारी टेरोपस फ्लाइंग फॉक्स, जिसको हम बोलते हैं बैट, जो कि डार्क केव्स में भी मिलती हैं, ठीक है। चलिए और बात करते हैं, अब हम कुछ और एंटिक या स्पेशल कैरेक्टर्स की बात करते हैं, देखते हैं किन कैरेक्टर्स की बात करने वाले हैं। चलिए बात करते हैं हम इनकी स्किन की। अगर स्किन की बात की जाए तो the skin is covered with epidermal hairs. Mammals से पहले किसी भी PHYLUM में हेयर्स प्रेजेंट नहीं थे। सबसे पहले हेयर्स, एपिडर्मल हेयर्स जो हैं वो हमें मैमल्स में ही देखने को मिलते हैं। The skin is covered with epidermal hairs which act as an insulating layer. बिल्कुल एक वार्म ब्लडेड एनिमल के लिए एक एडेप्टेशन है कि उसकी बॉडी को टेम्परेचर को मेंटेन रखा जाए, उसकी बॉडी से हीट लॉस को रोका जाए, इसलिए उसकी बॉडी पर जो एपिडर्मल हेयर हैं वो ये काम करते हैं कि इंसुलेटिंग लेयर बनाने का काम करते हैं and allow high body temperature to be maintain. Internal metabolism process से जो हीट प्रोड्यूस होती है वो हमारी बॉडी से बहुत ज़्यादा बाहर नहीं निकल पाती क्योंकि हमारी बॉडी पे हेयर्स की कवरिंग होती है। कुछ मैमल्स में ज़्यादा है, कुछ में कम है। The hair may be partly lost as a secondary adaptation, जैसे हमारे अंदर धीरे धीरे ये लोस्ट होते जा रहे हैं। In some aquatic mammals where hair is negligible, कुछ एक्वेटिक मैमल्स में हेयर्स आपको पता है नेग्लिजिबल, जैसे वेल में, डॉल्फिन में आपने हेयर्स नहीं देखे होंगे, तो एक्वेटिक फॉर्म में हेयर्स नहीं होते। There is a subcutaneous layer of heat which provide insulating of heat. यहाँ पर हीट वर्ड नहीं आना चाहिए, यहाँ पर हीट को हम करते हैं, यहाँ पर आना चाहिए सबक्यूटेनियस लेयर ऑफ फैट। यहाँ पर स्किन के नीचे फैट की एक लेयर प्रेजेंट होती है which provide insulation of heat, जैसे हमारे अंदर भी होती है, जिसके अंदर हेयर्स कम हैं, जिसके अंदर अगर हम बात करें हेयर्स एब्सेंट हैं, जैसे एक्वेटिक मैमल्स, उनके अंदर स्किन के नीचे फैट की एक थिक लेयर होती है and this thick layer of fat work as a insulator और पुअर कंडक्टर ऑफ हीट, तो हमारी बॉडी से हीट लॉस को रोकती है and makes the warm blooded condition possible. तो याद रखें इस, स्किन, सभी मैमल्स में स्किन जो है उन पर हेयर्स प्रेजेंट होते हैं, लेकिन एक्वेटिक फॉर्म में हेयर्स ना के बराबर होते हैं और कुछ में बहुत कम होते हैं, और जिनमें हेयर्स होते हैं वो इंसुलेटिंग लेयर की तरह वर्क करते हैं, लेकिन जिनमें हेयर्स बहुत कम हैं या ना के बराबर हैं, उनके अंदर स्किन के नीचे एक फैट की लेयर है जो इंसुलेटर की तरह वर्क करती है। और बात करते हैं, अब की बार हम बात करते हैं ग्लैंड्स की। The skin has two kind of gland, दो तरह की ग्लैंड्स मिलती हैं। Sudorific gland which produce sweat, आप सभी को पता है sudorific gland is also called sweat gland. तो हमारी स्किन के ऊपर स्वेट ग्लैंड प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो sudorific gland which produce sweat, evaporation of sweat control the body temperature. आप सभी को पता है कि हाइपोथैलेमस के रेगुलेशन में होती है sweat gland, and thermo regulation से रिलेटेड जो हाइपोथैलेमस है वो इसे कंट्रोल करता है। और ज़्यादा गर्मी होने पर स्वेट ग्लैंड का स्वेट ग्लैंड से स्वेट या सुडोरिफिक ग्लैंड से स्वेट का सिक्रीशन होता है और ये स्वेट हमारी बॉडी सरफेस को कूल कर देता है। इसका मतलब ये भी एक वार्म ब्लडेड नेचर के लिए रेस्पॉन्सिबल है। Second kind of gland of sebaceous gland, you know that sebaceous gland is also called oil gland which produce an oily secretion. इनका सिक्रीशन जो होता है वो ऑयल जैसा होता है, ऑयली सिक्रीशन होता है which make the hair water resisting. तो याद रखें इनका ऑयली सिक्रीशन जो होता है वो हेयर्स को वाटर रेजिस्टिंग बना देता है। मॉडिफाइड स्वेट ग्लैंड सुडोरिफेरस और फ्रॉम मैमरी ग्लैंड, एक और ग्लैंड जो मैंने स्टार्टिंग में बताई, मैमरी ग्लैंड जो है वो स्वेट ग्लैंड के ही मॉडिफिकेशन से बनती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप अच्छे से याद रखें कि mammary glands are formed by modification of sweat gland which provide which produce milk in the female for nourishment of the young one for some time after birth. आप सभी को पता है कि मैमरी ग्लैंड से मिल्क का फॉर्मेशन होता है जिससे यंग वन को नरिशमेंट प्रोवाइड किया जाता है। Because they possess mammary, breast and mammary gland, they are called mammals. और मैमरी ग्लैंड होने की वजह से ही इस क्लास का नाम हम बोल रहे हैं क्या, Mammalia. It is the most unique character of mammals. बहुत याद रखें अच्छे से कि बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं जो मैमल्स में आपको रेप्टिलिया, एव्स, एम्फीबिया, फिशेस से अलग मिलेंगे, लेकिन एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है, इतना इंपॉर्टेंट फीचर होता है जो हम बोलते हैं कि जो इस पूरे क्लास को हम अलग कर सकते हैं, जिससे वो है हमारा मैमरी ग्लैंड। तो मैमरी ग्लैंड की प्रेजेंस इनका यूनिक कैरेक्टर है, ठीक है। तो हमने सबसे पहले बात की है mammary gland, what is mammary gland रखने वाले मैमेलिया के मेंबर्स और उनके कुछ जनरल कैरेक्टर्स की। फिर हमने उनकी स्किन की बात की, स्किन में हेयर्स होते हैं, सबक्यूटेनियस लेयर ऑफ फैट का क्या फंक्शन है ये बताया गया आपको। हमने ये भी बात की कि इनके पास कौन-कौन सी ग्लैंड है, तीन तरह की ग्लैंड है, एक होती है स्यूडोरिफिक ग्लैंड, एक होती है ऑयल ग्लैंड और सीबेशियस ग्लैंड, और इनकी स्यूडोरिफिक या स्वेट ग्लैंड की मॉडिफिकेशन से ही बनती है mammary gland. And presence of mammary gland और mammary is a unique feature of Mammalia. और बात करते हैं बच्चों स्किन और ग्लैंड के बाद, अब हम बात करते हैं इनके ईयर की। याद रखें एक्सटर्नल ईयर और pinna with an external auditory meatus, this is an addition to middle and inner ear.
सिंपल सी बात है, इनके पास मिडिल ईयर होगा, इनके पास इंटरनल ईयर भी होगा, लेकिन याद रखें इनके पास एक्सटर्नल ईयर भी प्रेजेंट होता है। इससे पहले अगर आप फाइलम्स को कंपेयर करेंगे, इसके पहले वाली क्लासेस को कंपेयर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि उनमें एक्सटर्नल ईयर नहीं था, और था भी तो पिन्ना तो बिल्कुल नहीं था, लेकिन external ear, middle ear, inner ear तीनों होते हैं along with ear pinna. Ear pinna भी प्रेजेंट होता है, लेकिन याद रखें ईयर पिन्ना एब्सेंट इन प्रोटोथीरिया। आगे हम वापस बात करेंगे बच्चों, तब आपके लिए इजी रहेगा ये एब्सेंट इन प्रोटोथीरिया। हम जो हमारी क्लास है, हमारी क्लास जो है मेमेलिया, उस मेमेलिया क्लास के अंदर हम तीन ग्रुप की बात करेंगे, और वो तीन ग्रुप जो होंगे वो होंगे प्रोटोथीरिया, मेटाथीरिया और यूथीरिया। उनमें से सभी प्रोटोथीरिया, मेटाथीरिया, यूथीरिया सभी के पास external ear, middle ear, inner ear होता है, लेकिन प्रोटोथीरिया के मेंबर्स में ईयर पिन्ना नहीं होता। और याद रखें एक्वेटिक मैमल्स में भी ईयर पिन्ना नहीं होता। ठीक है, टीथ की बात करते हैं बच्चों। टीथ की अगर हम बात करें, teeth are embedded in bony socket and you know that like crocodile हमारे टीथ भी थीकोडॉन्ट टीथ हैं। ठीक है, तो याद रखें teeth are embedded in socket of jaw bone and are said to be thecodont. ठीक है, क्रोकोडाइल के टीथ भी कैसे हैं? क्रोकोडाइल टीथ भी कैसे होते हैं बच्चों? थीकोडॉन्ट टीथ होते हैं। तो क्रोकोडाइल के टीथ भी थीकोडॉन्ट है, हमारे टीथ भी थीकोडॉन्ट टीथ है, जिसमें टीथ जो होते हैं वो जॉ बोन के बोनी सॉकेट में कंप्लीटली एम्बेडेड होते हैं। They are only two set of teeth in life time. हमारे दो बार दांत आते हैं, एक बार आते हैं डेसिडुअस और मिल्की टीथ, आप सभी जानते हैं, और दूसरी बार जो आते हैं वो परमानेंट टीथ। तो दो बार दांत आते हैं, एक बार आते हैं मिल्की टीथ और एक बार आते हैं परमानेंट। इन टीथ के बारे में हम डिटेल में हम पढ़ेंगे डाइजेस्टिव सिस्टम में। This condition is spoken as a diphyodont. तो याद रखें डायफाइडॉन्ट कंडीशन होती है। डायफाइडॉन्ट कंडीशन का मतलब दांत दो बार आते हैं, टीथ लाइफ में टू, टू टाइम्स अपीयर होते हैं। First of, first teeth are called deciduous और मिल्की टीथ आप सभी जानते हैं टेम्परेरी टीथ हैं, और उसके बाद जो आते हैं वो है परमानेंट। तीसरी बार टीथ नहीं आते, सवाल के रखिए। ठीक है, there are four different type of teeth, hence mammals are heterodont. और आप सभी ने four different type of teeth के नाम सुने होंगे, incisor, canine, premolar and molar. चार तरह के टीथ होते हैं, incisor, canine, premolar and molar teeth. तो चार तरह के सारे दांत अगर एक जैसे हों तो उसको हम बोलते हैं होमोडॉन्ट टीथ, और अगर टीथ डिफरेंट डिफरेंट हो तो उसको हम बोलते हैं हेट्रोडॉन्ट टीथ। तो हमारे आप सभी जानते हैं टीथ डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं, कुछ होते हैं इंसीजर, कुछ होते हैं कैनाइन, कुछ होते हैं प्रीमोलर और कुछ होते हैं मोलर टाइप। ये कैसे होते हैं डाइजेशन में देखते हैं।
नेक्स्ट, ईयर के बाद, टीथ के बाद अब हम एक और स्पेशल कैरेक्टर की बात करते हैं, वो है diaphragm. The muscular diaphragm divide the coelom into a thoracic and abdominal cavity. आप सभी को पता है कि आपके थॉरेक्स और एब्डोमेन के बीच में एक स्ट्रक्चर है, एक डोम शेप स्ट्रक्चर है जिसको बोला जाता है क्या, diaphragm. The thoracic cavity has a pericardial cavity. Thoracic cavity के अंदर जो कैविटी है उसको हम बोलते हैं pericardial cavity containing the heart, and two pleural cavity भी हैं जिनके अंदर क्या होते हैं, lungs, and the remaining viscera lies in the abdominal और पेरिटोनियल कैविटी। और एब्डोमेन के अंदर जो कैविटी है उसको हम बोलते हैं पेरिटोनियल कैविटी, और इस पेरिटोनियल कैविटी में हमारे most of the organs, soft organs present हैं। तो याद रखें हमारे पास हेड के बाद थॉरेक्स है, एब्डोमेन है, लेकिन हमारे थॉरेक्स और एब्डोमेन के बीच में है मस्कुलर डायफ्राम, और मस्कुलर डायफ्राम की जो मसल्स हैं उनको हम बोलते हैं फ्रेनिक मसल्स। हमारे डायफ्राम में जो मसल्स हैं उनका नाम है फ्रेनिक मसल्स। तो हमारे डायफ्राम में फ्रेनिक मसल्स होती हैं। और साथ में एक बात और याद रखें कि हमारा जो डायफ्राम है वो हमारे थॉरेक्स को एब्डोमेन से सेपरेट करता है। हमारे थॉरेक्स में दो कैविटीज़ हैं, एक है पेरिकार्डियल कैविटी जिसमें होता है हमारा हार्ट, और दो हैं प्लूरल कैविटी जिनमें होते हैं हमारे लंग्स। लेकिन एब्डोमेन की बात करें तो उसमें तो केवल एक ही कैविटी होती है जिसको बोला जाता है पेरिटोनियल कैविटी, जिसके अंदर प्रेजेंट होते हैं हमारी बॉडी के बहुत सारे विसरा, लाइक लिवर, किडनी, जितनी भी हम बात करें वो सभी। ठीक है, तो हमने क्या क्या बात की एक बार फिर से हम चलते हैं। हमने बात की मेमेलिया की जिनमें मेमोरी ग्लैंड है, वार्म ब्लडेड की बात की, जनरल कैरेक्टर्स की बात की, स्किन की बात की, स्किन पे हेयर्स की बात की, ग्लैंड्स की बात की, हमने ईयर की बात की, ईयर पिन्ना यहाँ पर प्रेजेंट होगा इस बारे में बात की हमने, टीथ के बारे में बात की, डायफ्राम भी हमने देखा, डायफ्राम मस्कुलर डायफ्राम है जिसके अंदर प्रेजेंट होंगी कौन सी, फ्रेनिक मसल। और उसके बाद हम आगे और बात करते हैं, देखते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स। ठीक है, तो अब ऐसा करते हैं बच्चों, अब बात करते हैं हम सर्कुलेशन की। सर्कुलेशन मैं एक बार फिर से पुरानी बात करता हूं। फिशेज में था टू चैम्बर्ड हार्ट, एम्फीबियंस में हमें देखने को मिला थ्री चैम्बर्ड हार्ट, रेप्टाइल्स में था इनकम्प्लीट फोर चैम्बर्ड हार्ट और थ्री चैम्बर्ड हार्ट, एव्स में था कंप्लीट फोर चैम्बर्ड हार्ट, और हमारे अंदर भी क्या है, कंप्लीट फोर चैम्बर्ड हार्ट। सर्कुलेशन तो आप सभी को पता है कैसा होगा, हमारा क्लोज सर्कुलेशन है, मोस्ट ऑफ द कॉर्डेट्स में क्लोज्ड ही होता है यूरोकॉर्डेटा को छोड़कर, इसलिए हमारे अंदर क्लोज सर्कुलेशन होगा। Heart is complete four chambered with two auricles and two ventricles, पूरा सर्कुलेटरी पढ़ते हैं हम, so that oxygenated blood lies in the left half and the deoxygenated blood in the right half. Right half में राइट एट्रिया राइट वेंट्रिकल में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है और लेफ्ट एट्रिया लेफ्ट वेंट्रिकल में ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। This condition is also found in birds and only the left aortic arch is present. हमारे पास केवल लेफ्ट एओर्टिक आर्च है। अगर आप हार्ट की बात करें तो हार्ट से, हार्ट से जो एओर्टिक आर्च अराइज होगी जो एओर्टिक आर्च अराइज होगी बच्चों हार्ट से, वो कैसी होगी? लेफ्ट एओर्टिक आर्च। देखिए यहाँ से अराइज होगी एओर्टा और ये एओर्टिक आर्च इस तरह से जाएगी। तो हमारा जो एओर्टिक आर्च है वो लेफ्ट एओर्टिक आर्च है। और बर्ड्स में जबकि इसके अपोजिट बात करें राइट एओर्टिक आर्च होती है, और उससे पहले अगर हम रेप्टाइल्स एम्फीबियंस की बात करें तो उनमें राइट एंड लेफ्ट दोनों तरह की एओर्टिक आर्च प्रेजेंट होती हैं। लेकिन याद रखें कि मैमल्स में है लेफ्ट, तो आप ऐसे याद रखिए ना कि हमारे पास लेफ्ट एओर्टिक आर्च है, हमसे पहले वाले बर्ड्स में राइट एओर्टिक आर्च है, और उससे पहले वालों में दोनों एओर्टिक आर्च है, राइट भी है लेफ्ट भी है। ठीक है, और बात करते हैं इनके पास इरिथ्रोसाइट प्रेजेंट होगी बच्चों। इरिथ्रोसाइट क्यों नहीं होगी? इरिथ्रोसाइट आर फाउंड, बाइकॉनकेव होगी, राउंड राउंडेड होती है और बाइकॉनकेव होती है, नॉन न्यूक्लिएटेड होती है। इससे पहले हमने बाइकॉन्वेक्स बात की थी, इससे पहले हमने ओवल शेप बोला था, इससे पहले हमने न्यूक्लिएटेड बोला था, लेकिन मैमल्स की आरबीसी है बाइकॉनकेव, राउंडेड और disc like and non nucleated, except in camel. Camel और एक और एक्सेप्शन लिखता हूँ llama, camel and llama, llama camel like ही है। कैमल एंड लामा जो होता है उनमें oval shape and non nucleated RBC होती है। तो होती तो हमारी तरह ही नॉन न्यूक्लिएटेड है, लेकिन कैसी होती है? ओवल शेप आरबीसी होती है। अच्छे से याद रखेंगे इस बात को। नेक्स्ट आ जाता है ब्रेन। सभी के पास, मैमल्स के पास वेल डेवलप्ड ब्रेन है। अगर आप पूरे एनिमल डाइवर्सिटी को देखें तो सबसे ज़्यादा ब्रेन डेवलप किसी का है तो है वो है mammals. And cerebral hemisphere and cerebellum are large size. हमारा cerebellum, cerebellum hemisphere, cerebral hemisphere बहुत लार्ज साइज का है, हाईली डेवलप है, with great increase in the cortex. Cortex वाला रीजन बहुत बड़ा है। The two cerebral hemisphere are joined by a transverse band of nerve fibers called corpus callosum. ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है बच्चों। ये मतलब हम यूनिक फीचर की अगर बात करते हैं ना तो सेरिब्रम, सेरिब्रल हेमिस्फीयर ये सारे पहले भी हैं, पहले वाले अगर हम बात करें कॉर्डेट्स उनमें भी मिलते हैं हमें, लेकिन हमारे ब्रेन में ज़्यादा डेवलप होते हैं ये सभी, लार्ज होते हैं ये सभी। और हमारे ब्रेन में एक स्पेशल फीचर ये है कि हमारे दोनों सेरिब्रल हेमिस्फीयर को आपस में जोड़ने में एक ट्रांसवर्स बैंड हेल्प करता है नर्व फाइबर्स का, जिसको हम बोलते हैं corpus callosum. Presence of corpus callosum is an another unique feature, important feature of Mammalia. तो याद रखें कॉर्पस कैलोसम जैसी स्ट्रक्चर हम सभी के ब्रेन में है मैमल्स में, जो दोनों सेरिब्रल हेमिस्फीयर को कनेक्ट करने का काम करती है। There are four solid optic lobe. याद रखें हमारे ब्रेन में फोर सॉलिड, मिड ब्रेन में फोर सॉलिड ऑप्टिक लोब है, जिन्हें कहा जाता है कॉर्पोरा क्वाड्रीजेमिना। हमारे फोर ब्रेन, अगर मिड ब्रेन की बात करें, fore brain, mid brain, hind brain, उनमें से मिड ब्रेन में दो स्ट्रक्चर होती है, crura cerebri and corpora quadrigemina. तो याद रखें हमारे मिड ब्रेन में फोर सॉलिड ऑप्टिक लोब होते हैं जो विजन और ऑडिशन से रिलेटेड होते हैं, जिनको बोला जाता है corpora quadrigemina in the mid brain. और याद रखें हमारे पास हैं ट्वेल्व पेयर क्रेनियल नर्व।
एम्फीबियंस के पास थी टेन पेयर, उसके बाद रेप्टिलिया, एव्स और मैमेलिया तीनों में ही होती है ट्वेल्व पेयर क्रेनियल नर्व्स। तो हम सभी के पास हैं ट्वेल्व पेयर क्रेनियल नर्व्स, ठीक है। इसके बाद एक और कुछ अदर पॉइंट की बात कर लेते हैं। इससे पहले अगर हम बात करें एम्फीबिया की, तो उनके ईयर में एक सिंगल ईयर ऑसिकल होती है जिसका नाम होता है कॉल्यूमेला ऑरिस। रेप्टिलिया की बात करें, उनके ईयर में भी एक सिंगल ईयर ऑसिकल होती है जिसका नाम होता है कॉल्यूमेला ऑरिस। और मैम अगर हम एव्स की बात करें तो उनके भी ईयर में एक सिंगल ईयर ऑसिकल ही होती है जिसका नाम होता है कॉल्यूमेला ऑरिस। लेकिन अगर हम मैमल्स की बात करें तो आप सभी ने सुना होगा बच्चों, हमारे external ear, middle ear, inner ear में से मिडिल ईयर में three ear ossicles, ossicles are small bones, ठीक है, तीन ईयर ऑसिकल्स होती हैं जिन्हें कहा जाता है मेलियस, इंकस एंड स्टेप्स। क्या कहा जाता है बच्चों? Malleus, incus and stapes. And याद रखें मेलियस, इंकस और स्टेप्स तीन ईयर ऑसिकल होंगी। The internal ear has a spirally coiled cochlea, हमारे इनर ईयर में कॉक्लिया है जो कि ऑर्गन है हियरिंग का। लेकिन एक बात और याद रखें, हमारा ईयर जो है वो बॉडी बैलेंस से भी रिलेटेड होता है। And neck generally have seven cervical vertebra. कुछ एक्सेप्शन हो सकते हैं मैमल्स में, अदरवाइज सभी मैमल्स की नेक में सेवन सर्वाइकल वर्टिब्रा होती है। वर्टिब्रा के नाम आप सभी ने सुने होंगे। वर्टिब्रल कॉलम में डिफरेंट टाइप की वर्टिब्रा हैं, cervical, thoracic, lumbar, sacral and coccyx. उनमें से अगर हम सर्वाइकल वर्टिब्रा की बात करें तो सभी मैमल्स में सेवन सर्वाइकल वर्टिब्रा होती हैं, ठीक है, जबकि एट पेयर्स क्या होती हैं? स्पाइनल नर्व्स होती हैं। Cervical spinal nerve eight pair होती हैं, जबकि सेवन सर्वाइकल वर्टिब्रा होती हैं। तो बच्चों एक बार फिर से देखते हैं हमने क्या बात की है। हमने मैमेलिया, क्लास मैमेलिया की बात की है, एनिमल डाइवर्सिटी का आज ये लास्ट लेक्चर है जिसके अंदर हम क्लास मैमेलिया को फिनिश कर रहे हैं। इसके बाद एक और लेक्चर हम एनिमल डाइवर्सिटी में रखेंगे जिसमें हम फिशेस, एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एव्स और मैमेलिया को आपस में कंपेयर करेंगे, ठीक है। तो क्लास मैमेलिया की हमने बात की, जनरल कैरेक्टर्स की बात की, उनकी स्किन को देखा गया, ग्लैंड्स कैसी हैं उनके पास, ear, teeth, diaphragm, circulation, brain और कुछ अदर पॉइंट्स की भी हमने बात की। चलिए तो अब ऐसा करते हैं, कुछ इसके इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स देखते हैं और एनसीईआरटी का एक डायग्राम देखते हैं। अगर हम बात करें कुछ इंपॉर्टेंट मैमेलिया के मेंबर्स की, तो सबसे पहले तो आ जाता है ऑर्निथोरिंकस प्लेटिपस। आप देख सकते हैं डायग्राम में यह है प्लेटिपस, और बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये होता है ओवीपेरस, क्योंकि आप सभी ने सुना होगा कि all mammals, almost all mammals are viviparous, some are oviparous. तो मैमल्स विविपेरस होते हैं except some mammals called prototherians, और ये प्रोटोथीरियंस जो है उसका नाम है ornithorhynchus duck billed platypus. Duck billed platypus या ऑर्निथोरिंकस जो होता है वो ओवीपेरस होता है। आगे हम बात करते हैं मैक्रोपस, जिसको हम कंगारू बोलते हैं। देख सकते हैं आप सेकंड डायग्राम में जो होता है विविपेरस, और जो मैक्रोपस है उसके पास, कंगारू के पास होता है मार्सुपियल पाउच। कौन सा पाउच होता है बच्चों? मार्सुपियल पाउच। और ये मार्सुपियल पाउच जो होता है उसी के अंदर ही अपने बेबी को रखते हैं। देख सकते हैं आप डायग्राम में बेबी जो है इस मार्सुपियल पाउच के अंदर है, ठीक है। तो याद रखें ओवीपेरस है ऑर्निथोरिंकस। सेकंड एग्जांपल हमने बात की। अब हम सारे विविपेरस की बात करने वाले हैं, जिसमें आता है मैक्रोपस कंगारू।
टेरोपस फ्लाइंग फॉक्स, अभी देखिए पहले हमने बात की थी, ये रहा टेरोपस, टेरोपस फ्लाइंग फॉक्स जो कि एक बैट है बच्चों, एक चमगादड़ है, ठीक है। टेरोपस फ्लाइंग फॉक्स है। कैमेलस बहुत सिंपल बच्चों, कैमल। मकाका है हमारा monkey, Rattus rattus rat, Canis familiaris है डॉग, फेलिस डोमेस्टिका है कैट, एलिफस है एलिफेंट जो प्रोबोसिडा ऑर्डर में आता है, इक्वस इक्वस हॉर्स, डेल्फिनस है डॉल्फिन, और याद रखें रिवर डॉल्फिन जो है वो है national aquatic animal of India, Platanista indica बोला जाता है रिवर डॉल्फिन, और जो है क्या national aquatic animal of India. तो डेल्फिनस है कॉमन डॉल्फिन, बैलिनोप्टेरा है ब्लू व्हेल। और अच्छे से याद रखें ब्लू व्हेल जो होती है वो होती है फिल्टर फीडर, फूड को फिल्टर करके लेती है, इसलिए इसको बोला जाता है फिल्टर फीडर। और याद रखें पैंथेरा टिग्रिस है टाइगर, पैंथेरा लियो है लॉयन। तो बहुत ही सिंपल एग्जांपल है, बहुत कॉमन मैमल्स हैं जिन सबके नाम कॉमन नेम तो आप जानते हैं, लेकिन जोलॉजिकल नेम आपको याद रखने होंगे। इस डायग्राम में एनसीईआरटी के डायग्राम को अच्छे से याद रखें। फर्स्ट है ऑर्निथोरिंकस, सेकंड है मैक्रोपस कंगारू, थर्ड है टेरोपस जो है फ्लाइंग फॉक्स जिसको आप बैट भी बोलते हैं, एंड फाइनली बैलेनोप्टेरा मैक्सिमस जो है ब्लू व्हेल। चलिए, तो हमने आज मैमल्स की क्लास मेमेलिया की बात की और क्लास मेमेलिया में हमने उनके जनरल कैरेक्टर, स्पेशल कैरेक्टर्स की बात की और साथ में हमने बात की उसके एग्जाम्पल्स की। लेकिन मैंने अभी थोड़ी देर पहले एक बात कही थी आपसे बच्चों कि क्लास मेमेलिया के तीन ग्रुप आते हैं, प्रोटोथीरिया, मेटाथीरिया और यूथीरिया। तो चलिए ऐसा करते हैं, प्रोटोथीरिया, मेटाथीरिया और यूथीरिया के मेंबर्स को आपस में कंपेयर करते हैं, देखते हैं difference between three group of mammals, जिसमें हम बात करने वाले हैं प्रोटोथीरिया, मेटाथीरिया एंड यूथीरिया की। सबसे पहले प्रोटोथीरिया के मेंबर्स कैसे हैं? ओवीपेरस, मैंने बताया था इसके अंदर प्लेटिपस आता है। कैसे हैं मेंबर्स? ओवीपेरस। मेटाथीरिया के मेंबर्स होंगे विविपेरस और यूथीरिया के मेंबर्स भी क्या होंगे? विविपेरस। प्रोटोथीरिया के मेंबर्स में पिन्ना एब्सेंट होता है, देखिएगा आप, पहले भी लिखा था हमने, ear pinna absent in Prototheria, ठीक है। तो अच्छे से याद रखें प्रोटोथीरिया के मेंबर्स में ईयर पिन्ना एब्सेंट होगा, जबकि मेटाथीरिया और यूथीरिया दोनों में ईयर पिन्ना क्या होगा? प्रेजेंट होगा। एक्वेटिक फॉर्म में आपको ईयर पिन्ना एब्सेंट मिल सकता है। और बात करते हैं प्रोटोथीरिया में मैमरी ग्लैंड तो होती है लेकिन मैमरी ग्लैंड्स पर निपल्स नहीं होते, लेकिन मेटाथीरिया यूथीरिया दोनों के अंदर मैमरी ग्लैंड भी होती हैं और मैमरी ग्लैंड पर निपल भी होते हैं, लेकिन मेटाथीरिया में निपल्स एब्डोमिनल होते हैं जबकि यूथीरिया में एब्डोमिनल भी होते हैं और थोरेसिक भी होते हैं। क्या आप ये पॉइंट समझ पाए मैंने जो बोला? अगर आप कंगारू के अंदर निपल्स की बात करेंगे, जैसे आप काऊ की बात करें, काऊ के पास जो है जो निपल्स हैं वो कहाँ पर, जो अगर हम टीट्स की बात करते हैं मैमरी ग्लैंड के ऊपर टीट्स जो हैं वो उसके एब्डोमेन पर होते हैं। उसी तरह से कंगारू में भी कहाँ पर होते हैं निपल्स? एब्डोमेन पे होते हैं। लेकिन हम तो जानते हैं काउ हमारी यूथीरिया में आती है, इसका मतलब निपल्स जो है एब्डोमिनल होते हैं एंड थोरेसिक भी होते हैं। जैसे अगर हम मैमल्स में ह्यूमन की बात करें तो ह्यूमन में तो थोरेक्स के ऊपर ही होते हैं मैमरी ग्लैंड, और उसी पर तो क्या होते हैं निपल्स। इसलिए यूथीरिया के मैमल्स में निपल्स एब्डोमिनल भी होते हैं और थोरेसिक भी देखने को मिलते हैं। जबकि मेटाथीरियंस में मैमरी ग्लैंड पे निपल्स और टीट्स होंगे, लेकिन वो कैसे होंगे? एब्डोमिनल। जबकि प्रोटोथीरिया के मेंबर्स में मैमरी ग्लैंड तो होती है लेकिन उस पर निपल्स नहीं होते। और बात करते हैं, मैंने अभी थोड़ी देर पहले बोला आपको कि जो कंगारू है उसके पास मार्सुपियल पाउच होता है। कंगारू जो मैक्रोपस है हमारा, उसके पास क्या होता है? मार्सुपियल पाउच प्रेजेंट होता है, जिसमें ये अपने, अ, यंग वन को कुछ टाइम के लिए रखते हैं ताकि उनका पूरा डेवलपमेंट हो सके। ठीक है, तो उसी पॉइंट को हम देखते हैं आगे। प्रोटोथीरिया के मेंबर्स में मार्सुपियल पाउच प्रेजेंट नहीं होता, ये केवल कंगारू में होता है, इसलिए marsupial pouch often present. Usually Metatheria के मेंबर्स में मार्सुपियल पाउच होता है, जबकि यूथीरिया के मेंबर्स में भी मार्सुपियल पाउच नहीं होता। तो याद रखें मार्सुपियल पाउच की प्रेजेंस केवल मेटाथीरियंस का कैरेक्टर है। और पॉइंट की बात करते हैं, नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है digestive and urinogenital tract open into a cloaca. Cloaca is a common chamber for digestive tract, reproductive tract and excretory tract. हमने पहले ही बात की थी कि कॉन्ट्रिक्थीज कार्टिलेजिनस फिशेज में क्लोएका होता है, एम्फीबियंस में क्लोएका होता है, रेप्टाइल्स में भी क्लोएका होता है, बर्ड्स में भी क्लोएका होता है, मैमल्स में क्लोएका नहीं होता एक्सेप्ट प्रोटोथीरिया। प्रोटोथीरिया के मेंबर्स को छोड़कर बाकी सभी के अंदर प्रोटोथीरिया, अगर हम बात करें बाकी सभी मैमल्स में क्लोएका प्रेजेंट नहीं होगा, केवल प्रोटोथीरिया ऐसे मैमल्स हैं जिनमें क्या होता है, क्लोएका प्रेजेंट होता है। तो डाइजेस्टिव और यूरिनोजेनिटल ट्रैक्ट कहां पर ओपन होगा? क्लोएका। जबकि मेटाथीरिया में क्लोएका नहीं होगा, इसलिए anus and urinogenital aperture open into a shallow, सीधा बॉडी के बाहर ओपन होंगे। ठीक है, और जबकि हम यहां पर बात करें digestive and urinogenital tract open out by separate apertures. ठीक है, तो याद रखें, एक बार फिर से पढ़ते हैं, digestion, digestive and urinogenital tract open into a cloaca, cloaca open outside through cloacal aperture. जबकि मेटाथीरिया में anus and urinogenital aperture open into a shallow cloaca surrounded by a common sphincter, तो वो ना के बराबर ही है, लेस डेवलप है। जबकि digestive and urinogenital tract in Eutheria open out by separate aperture, सबके लिए अलग ओपनिंग होती है। प्रोटोथीरिया की बात करते हैं, मैंने बात की थी कि हमारे ब्रेन के दोनों सेरिब्रल हेमिस्फीयर को कनेक्ट करने वाली स्ट्रक्चर को बोला जाता है कॉर्पस कैलोसम, और ऐसा कॉर्पस कैलोसम हमें प्रोटोथीरिया के मेंबर्स में देखने को क्या होगा, नहीं मिलेगा या फिर बहुत ही कम डेवलप होगा। प्रोटोथीरिया के मेंबर्स में ब्रेन में दो सेरिब्रल हेमिस्फीयर तो होते हैं, लेकिन उनको कनेक्ट करने वाला कॉर्पस कैलोसम या तो बहुत कम डेवलप होता है या फिर एब्सेंट ही होता है। जबकि मेटाथीरिया के मेंबर्स में कॉर्पस कैलोसम कम डेवलप होगा या एब्सेंट होगा, जबकि यूथीरिया के मेंबर्स में कॉर्पस कैलोसम वेल डेवलप होता है। इसलिए एक यूनिक कैरेक्टर के फॉर्म में मैंने इसको नहीं बोला, क्योंकि कॉर्पस कैलोसम यूथीरिया के मेंबर्स में वेल डेवलप होता है, बाकी दोनों के अंदर बहुत ही कम डेवलप या एब्सेंट होता है।
इसलिए याद रखें कॉर्पस कैलोसम जो दो सेरिब्रल हेमिस्फीयर को जोड़ने का काम करता है वो मिलता है हमें यूथीरिया के मेंबर्स में। It connect to cerebral hemisphere of the brain internally, अंदर से दो सेरिब्रल हेमिस्फीयर को कनेक्ट करने का काम करता है। और भी कंपैरिजन देखते हैं प्रोटोथीरिया, मेटाथीरिया, यूथीरिया में देखते हैं। नेक्स्ट आ जाता है पॉइंट, प्रोटोथीरिया के मेंबर्स में प्लेसेंटा प्रेजेंट नहीं होगा, मेटाथीरिया के मेंबर्स में प्लेसेंटा लेस डेवलप होगा। थोड़ा सा कंसेप्ट देखिए, प्रोटोथीरिया के मेंबर्स में प्लेसेंटा प्रेजेंट नहीं है, अगर प्लेसेंटा नहीं है तभी तो वो ओवीपेरस है। मेटाथीरिया के मेंबर्स में प्लेसेंटा लेस डेवलप है और लेस डेवलप प्लेसेंटा है, इसलिए बर्थ के बाद उस लेस डेवलप बेबी को एक पाउच में रखने की जरूरत है, इसीलिए जो मेटाथीरिया के मेंबर्स है उनमें होगा मार्सुपियल पाउच। लेकिन अगर हम यूथीरियंस की बात करें तो उनका प्लेसेंटा होता है वेल डेवलप, और वेल डेवलप प्लेसेंटा है इसलिए वो होते हैं विविपेरस, और साथ में बाद में किसी पाउच में भी किसी बेबी को रखने की जरूरत नहीं है। इसलिए याद रखें प्रोटोथीरिया में प्लेसेंटा कैसा होगा, एब्सेंट, जबकि यूथीरिया में लेस डेवलप होगा, सॉरी मेटाथीरिया में लेस डेवलप होगा और यूथीरियंस में प्लेसेंटा वेल डेवलप होगा। एग्जाम्पल्स को भी हम ग्रुप वाइज अगर देखें तो मैंने बताया कि प्रोटोथीरिया में आता है ऑर्निथोरिंकस प्लेटिपस जो होता है ओवीपेरस, मेटाथीरिया में आता है मैक्रोपस कंगारू विविपेरस है, और यूथीरिया के भी सभी मेंबर्स विविपेरस हैं। कुछ एग्जाम्पल मैंने वहां पर जो लिखे थे वही वापस बोलता हूँ। टेरोपस फ्लाइंग फॉक्स, कैमेलस है कैमल, मकाका है मंकी, रेटस है रैट, कैनिस फैमिलियरिस है डॉग, फेलिस डोमेस्टिका है कैट, एलिफस है elephant, Equus equus horse, Delphinus है कॉमन डॉल्फिन, और बैलेनोप्टेरा भी अगर आप बोलें तो वो है वेल। तो ये हमने बात की क्लास मेमेलिया की। क्या बात की वापस देखते हैं बच्चों। हमने सबसे पहले क्लास मेमेलिया के कुछ जनरल कैरेक्टर्स की बात की, what is the mean of Mammalia ये बताया गया आपको, और जनरल कैरेक्टर्स के बाद हमने कुछ स्पेशल कैरेक्टर्स में उसकी स्किन को देखा, हमने ग्लैंड्स की बात की, स्किन में हमने बात की कि इनके पास हेयर्स हैं, जिनमें हेयर्स नहीं हैं या हेयर्स बहुत कम हैं, उनकी स्किन के नीचे एक सबक्यूटेनियस लेयर है फैट की जो इंसुलेटर की तरह वर्क कर रही है। ग्लैंड्स में हमने sweat gland, sebaceous gland and sweat gland की मॉडिफिकेशन से बनने वाली मेमोरी ग्लैंड की बात की। ईयर की बात की, एक्सटर्नल ईयर भी होगा, मिडिल भी होगा, इनर भी होगा, और एक्सटर्नल ईयर के साथ साथ ईयर पिन्ना भी होगा। टीथ की बात की, थीकोडॉन टीथ होंगे, डायफाडॉन टीथ होंगे, हेट्रोडॉन टीथ होंगे, मस्कुलर डायफ्राम होगा जो थॉरेक्स को एब्डोमेन से सेपरेट करेगा, क्लोज सर्कुलेशन होगा, कंप्लीट फोर चैम्बर्ड हार्ट होगा, और सबसे अलग हमारी आरबीसी जो है biconcave, rounded and non nucleated. Non nucleated से ज़्यादा अच्छा वर्ड अगर आप यूज़ करें तो आप ई न्यूक्लिएटेड भी कर सकते हैं। ई न्यूक्लिएटेड का मतलब हो जाता है जिसमें आरबीसी में न्यूक्लियस पहले प्रेजेंट हो but during maturation nucleus disappear हो जाए, तो उसको हम बोलते हैं ई न्यूक्लिएटेड। ठीक है, ब्रेन की बात की, दो सेरिब्रल हेमिस्फीयर की बात की, सेरिब्रम के साथ साथ सेरिबेलम की बात की जो वेल डेवलप है, और दोनों सेरिब्रल हेमिस्फीयर को इंटरनली कनेक्ट करने वाली स्ट्रक्चर की बात की जो है यूथीरियंस में, जिसका नाम है कॉर्पस कैलोसम। 12 पेयर क्रेनियल नर्व्स होंगी। अदर कैरेक्टर में मेलियस, इंकस, स्टेप्स, तीन ईयर ऑसिकल्स की बात की, और नेक में मिलने वाली सेवन सर्वाइकल वर्टिब्रा की बात की। एनसीईआरटी का डायग्राम देखा, अच्छे से दिमाग में बिठा लीजिए, और साथ में कुछ एनसीईआरटी के ही लेवल के हमने एग्जांपल्स देखे, और फिर उसके बाद हमने मैमेलिया में आने वाले तीन ग्रुप्स को कंपेयर किया, प्रोटोथीरिया, मेटाथीरिया, यूथीरिया, जिनमें हमने बहुत सारे कैरेक्टर्स को कंपेयर किया और साथ में उनके कुछ एग्जाम्पल्स की भी हमने ग्रुप वाइज बात की। ठीक है, तो ये हमने क्लास मैमेलिया की बात की है और इसी के साथ हमारा एनिमल डाइवर्सिटी चैप्टर कंप्लीट होता है। हमने एनिमल डाइवर्सिटी चैप्टर में सबसे पहले नॉन कॉर्डेटा की बात की और उसके बाद कॉर्डेटा की बात की, और कॉर्डेटा की बात करते करते हम फाइनली मैमेलिया पे आए। हमने क्या क्या बात की फिर बोलता हूँ। हमने क्लास बात की सबसे पहले फाइलम से हमने शुरुआत की, Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminth, Aschelminth, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, Chordata. Chordata में हमने बात की Urochordata, Cephalochordata, Cyclostomata, Pisces, Tetrapoda super class में एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एव्स, और आज हमने बात की लास्ट क्लास मेमेलिया की। ठीक है, तो बच्चों ये हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है। नेक्स्ट लेक्चर में हम इस चैप्टर के एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एव्स, मेमेलिया और फिशेस के कंपैरिजन की बात करेंगे। तब तक एटीपी के वीडियोस को देखते रहिए, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। Thank you.